सो आज का सेशन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं WordPress website development. Website development करने के लिए हम लोग यहाँ पे दो तरीके, दो टेक्निक्स को यूज़ करेंगे। एक जो टेक्निक है जो है फ्रॉम द स्क्रैच एंड दूसरा टेक्निक है with the use of themes. ये दोनों टेक्निक आप वेबसाइट डेवलपमेंट के लिए वर्डप्रेस के अंडर में कर सकते हैं। फ्रॉम द स्क्रैच जो टेक्निक है वो टेक्निक को यूज़ करने के लिए आपको शुरुआत आपको हेडर फुटर बनाने से करनी पड़ती है। उसके बाद आप blog, archive and single post design करने पड़ते हैं और उसके लिए आपको और भी कुछ प्लगइन्स की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि एलिमेंटर प्लगइन है और एडॉन्स प्लगइन्स है, उसका आप यूज़ करके आप वर्डप्रेस वेबसाइट बना सकते हैं। सो आज हम लोग सेशन के अंदर यही सीखने वाले हैं कि किस तरह से आप स्क्रैच से वेबसाइट बना सकते हैं। उसके बाद थीम के बारे में समझना स्टार्ट करेंगे। अगर थीम यूज़ कर रहे हैं तो it would be a very easy for you to utilize themes and create website, but अगर स्क्रैच से कर रहे हैं तो थोड़ा आपको प्रॉपर नॉलेज की ज़रूरत पड़ेगी, आपको थोड़ा कंप्यूटर की बेसिक स्किल्स अंडरस्टैंडिंग हो तो आप आराम से स्क्रैच से भी वेबसाइट बना सकते हो। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है जब स्क्रैच से वेबसाइट बनाते हो तब आपके पास आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए कि एग्जैक्टली आपको वेबसाइट कैसी बनानी है। सो, ये हम लोग आगे शुरुआत कर रहे हैं सेशन की, जिसके अंदर आप समझ पाओगे किस तरह से आप एक वेबसाइट डेवलपमेंट वर्डप्रेस के थ्रू बहुत ही ईजी तरीके से कर सकते हैं। सो, इसी के लिए हम लोग अभी ऑलरेडी uh, हमने वर्डप्रेस बैकएंड लॉगिन बनाया हुआ है और वो वर्डप्रेस बैकएंड लॉगिन में हम लोग लॉगिन करके ये सारे अलग अलग टाइप के फंक्शनैलिटी, जो बेसिक फंक्शनैलिटी उसको समझने की कोशिश करेंगे। सो, ये हमारा वर्डप्रेस बैकएंड है जहाँ पे अलग अलग फंक्शनैलिटीज है। सो, पहला जब आप जैसे ही वर्डप्रेस बैकएंड में ओपन करते हो तो आपके सामने आता है डैशबोर्ड, और डैशबोर्ड के साथ साथ और भी लेफ्ट हैंड साइड पे जो पूरा वर्टिकल पैनल है वहाँ से ही पूरा यहाँ पे ये ऑपरेट हो रहा है, ठीक है ना। So it is similar to a Word file जहाँ पे अलग अलग फंक्शनैलिटीज वगैरह होती है। सो, यहाँ पे पहले शुरुआत हम लोग करते हैं डैशबोर्ड, और डैशबोर्ड के बाद हम लोग शुरुआत करेंगे Post, Post के ऊपर, उसके बाद पेजेस को समझेंगे। तो जो मेन, मेन में बेसिक फंक्शनैलिटी जो आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए चाहिए वो हम लोग वन बाय वन ऑपरेट करके देखेंगे। तो आपको ध्यान में रखना है आपका जो लेफ्ट हैंड वर्टिकल साइड है वो इंपॉर्टेंट होता है। तो हम लोग पहले देख रहे हैं यहाँ पे Post है, और Post के अंदर आप देखोगे तो अलग अलग सेक्शन है, ऑल Post है आपका, फिर आपके ऐड न्यू Post है और टैग्स है, कैटेगरीज है। सो, आपको अगर सारी Post जो भी आपकी Post है उसको देखना है तो आपको ऑल Post के ऊपर क्लिक करना होगा। अगर आपको नई Post बनाना है तो उसके लिए आपको नई Post, न्यू Post पर क्लिक करना होगा। और कैटेगरीज और टैग्स जो बाय डिफॉल्ट कोई भी Post के अंदर पाए जाते हैं तो आप यहाँ से कर पाओगे। मतलब अगर ब्लॉग क्रिएट करना चाहते हो तो आपको यहाँ से पूरा आपको पेजेस ऐड करने हैं, ठीक है। और उसके बाद हम लोग नेक्स्ट जो जाने वाले हैं that is on the pages.
सो पेज जो सेक्शन है यहाँ से इसका जो फंक्शनैलिटी है ये वेबसाइट के साथ कनेक्टेड है, यानी कि अगर आप वेबसाइट के रिलेटेड पेजेस बनाना चाहते हो तो आप यहाँ से आप अपने नए पेजेस को ऐड कर सकते हो। और जैसे कि यहाँ पे आपके सामने एक वेबसाइट है, वो वेबसाइट के अंदर आप देखोगे तो अलग-अलग पेजेस जो है जो Menu बार के अंदर दिख रहे हैं वो सारे पेजेस जो क्रिएट किए गए हैं वो सारे पेजेस आप यहाँ पे ऐड न्यू पेज जो बैकएंड के अंदर है वहाँ से ये कर पाओगे। जैसे कि ये जो पेज आप देख पा रहे हो तो ये पूरा एक सेपरेट पेज है और ये सेपरेट पेज जो बनाया है यहाँ से आप जो भी पेज होगा ऐड न्यू पेज करोगे तो आप एक सेपरेट पेज बना पाओगे। सो, हम लोग ये भी सीखेंगे किस तरह से पेजेस को ऐड करना है, ठीक है ना। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है जैसे कमेंट, और कमेंट जो है वो रिलेट करता है आपके ब्लॉग Post के साथ। ब्लॉग Post अगर समझो तो ब्लॉग Post कोई भी ब्लॉग होता है उसके अंदर कमेंट्स आते रहते हैं और वो कमेंट का जो बैकएंड मैनेजमेंट है वो यहाँ से हो पाएगा। जैसे कि आपके सामने कमेंट सेक्शन है, कमेंट सेक्शन अगर आप क्लिक करते हो तो आपके पास जो भी कमेंट्स आएंगे आपको यहाँ पे मिलेंगे। वो कमेंट्स को अप्रूव करना है, डिसअप्रूव करना है, ट्रेस में करना, आपको एंटर करना है तो आप यहाँ से मैनेज कर पाओगे। यानी कि नॉर्मली आपको जो कमेंट अच्छे लगते हैं वो कमेंट को अप्रूव करोगे और जो कमेंट आपको अच्छे नहीं लग रहे उसको डिसअप्रूव करोगे, ताकि आपका पेज एक पॉजिटिव सिग्नल्स प्रॉपर वे में देते जाए। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट जो देख रहे हैं that is appearance. और अपेयरेंस जो है it is a front end management, मतलब यूजर जब भी कोई भी वेबसाइट के साथ इंटरेक्ट करता है तो वो नॉर्मली होती है उसका फ्रंट एंड। और फ्रंट एंड में जो इंपॉर्टेंट चीज़ होता है वो होता है इसका थीम, मतलब वेबसाइट का डिज़ाइन। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट सेक्शन जो होता है मेनूज, और उसके बाद जो इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है उसका कस्टमाइजेशन, यानी कि जो थीम है उसके अंदर जो भी कस्टमाइजेशन आपको करने होंगे वो यहाँ से कर पाओगे। और Menu जो आप नॉर्मली कोई भी वेबसाइट में जाते हो तो आपको Menu सेक्शन मिलता है, और Menu सेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है। जैसे कि ये एलिमेंटर की वेबसाइट के अंदर देख रहे हो तो आप ऊपर की जो हेडर पोजीशन के अंदर जो भी आपको पेजेस मिल रहे हैं वो सारे Menu का पार्ट होता है। तो Menu को जो भी मैनेज करना है आप यहाँ से मैनेज कर पाओगे। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट सेक्शन जो होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने जैसे ही वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर दिया तो उसके जो बेसिक सेटिंग पहले करने होते हैं। तो बेसिक सेटिंग के अगर आप देखोगे तो यहाँ पे <clears throat> आप समझ लो मैंने एक आपके सामने वर्ड फाइल रखा है जिसके अंदर स्टेप वाइज प्रोसीजर है। तो पहले स्टेप के अंदर मैंने रखा है कि भाई नॉर्मली आपको कोई भी थीम को पहले इंस्टॉल करना है तो थीम एक बेसिक थीम ले लो। जैसे कि यहाँ पे एलिमेंटर हेलो थीम है, तो ये एक बेसिक थीम है जहाँ से जैसे ये थीम आप इंस्टॉल करोगे अपने वर्डप्रेस के अंदर तो आपको अपने मेनूज बार का आपको एक्सेस मिल जाएगा। सो, हम लोग क्या कर रहे हैं अभी थीम को ऊपर क्लिक करके और उसके बाद हम लोग नए थीम जो है उसको सर्च कर रहे हैं और हम लोग we are going to write about hello theme, so we will find hello theme here. और नॉर्मली कोई भी थीम होता है उसको आपको इम्प्लीमेंट करना है वर्डप्रेस के ऊपर तो उसका एक ही स्टेप होता है, आप इंस्टॉल पे क्लिक करो और उसके बाद एक्टिवेशन पे क्लिक करो तो वो थीम आपके जो वर्डप्रेस के उसके अंदर इंस्टॉल हो जाती है। तो जैसे कि ऑलरेडी यहाँ पे ये थीम इंस्टॉल्ड है और एक्टिवेट भी है, तो इंस्टॉल और एक्टिवेट करना बहुत ही ज़रूरी होता है। और जैसे ही आपका थीम इंस्टॉल हो गया तो आपका Menu जो अपीयरेंस के अंदर है वो एक्टिवेट हो जाता है।
सो, उसके बाद का जो सेट है सेटिंग है उसके बाद हमको जाना पड़ेगा सेटिंग के अंदर। और सेटिंग के अंदर जो बेसिक सेटिंग्स है जो हमको करने पड़ेंगे तो हालाँकि आप यहाँ पे देख रहे हो जैसे कि सेटिंग्स है। So we are entering into settings और सेटिंग के अंदर हम लोग पहले सबसे पहला जो सेटिंग करेंगे that is general setting और जनरल सेटिंग के अंदर जो इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है वो होता है आपका टाइटल एंड टैगलाइंस तो टाइटल को अगर हम लोग समझे तो टाइटल is like जो आपके टाइटल बार के अंदर जो शो होता है, कोई भी वेबसाइट आप देखोगे तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट जो होता है टाइटल होता है। तो टाइटल है यहाँ पे और आपका टैगलाइन जो है that is description तो शॉर्ट टाइटल आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा with an limit of 50 to 60 characters so here you can see कि कोई भी वेबसाइट होता है उसके ऊपर अगर होवर करते हो कर्सर को तो आपको टाइटल देखने को मिलेगा। और डिस्क्रिप्शन जो होता है कोई भी वेबसाइट की इनर साइड में होता है जो नॉर्मली यूजर देख नहीं पाता है, पर आप अगर देखना चाहते हो तो व्यू पेज सोर्स करके वो डिस्क्रिप्शन को आप व्यू कर सकते हो। और टाइटल डिस्क्रिप्शन पूरी भी कोई भी वेबसाइट के लिए बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद के जो सेटिंग्स है जो बहुत ही बेसिक सेटिंग है जहाँ पे आपको अपना टाइम जोन सिलेक्ट करना होगा, आपका डेट और टाइम फॉर्मेट सिलेक्ट करना होगा, जिसके आपको फ्यूचर में जो भी आप वर्डप्रेस ब्लॉग वगैरह बना रहे हो उसके लिए आपको हेल्प होगा। तो ये बेसिक सेटिंग्स है। उसके बाद राइटिंग जो सेटिंग है वो आपको करना तो वहाँ पे ये नॉर्मली ये सेटिंग नॉर्मली अनचेंज ही रखना है, इसके अंदर कुछ भी आपको नहीं करने की ज़रूरत है। जहाँ पे आप राइटिंग सेटिंग आप क्लिक करते हो तो ये अनचेंज रहेगा आपका राइटिंग वाला पोर्शन, तो it is it will be unchange. और उसके बाद जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट सेटिंग है that is called permalink. और परमालिंक को अगर मैं डिफाइन करूँ तो ये आपका जो मेन डोमेन होता है, for example Upmark dot com, तो आपका मेन डोमेन हुआ। तो मेन डोमेन का जो पीछे का स्ट्रक्चर है that is called permalink और उसका दूसरा वर्ड है स्लग। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, अगर आप कोई भी यूजर को दिखाना चाहते हो तो एक सेपरेट एक पेज नेम होता है। देखिए यहाँ पे देख रहे हो कि जो सेपरेट पेज नेम है यानी कि आपके मेन डोमेन के साथ अटैच है, तो आपको उसका स्ट्रक्चर कैसे रखना है उसके बारे में आपके पास ऑप्शन है कि यहाँ पे एक नॉर्मल सा बेसिक स्ट्रक्चर रख सकते हो या आप डेट वाइज रख सकते हो, मंथ वाइज रख सकते हो। पर हालाँकि आपने ऑब्जर्व किया होगा कि कोई भी वेबसाइट ओपन करो उसका पेज होगा, उसका परमालिंक जो होगा वो नॉर्मली पेज नेम ही होता है। तो आपने ऑलरेडी मैंने आगे के स्लाइड के अंदर दिखाया जिसके अंदर कि आप देखा होगा कि वहाँ पे जो स्ट्रक्चर होगा वो पेज नेम ही होगा, तो डिफ़ॉल्ट पेज नेम ही रहेगा। सो यहाँ पे आपको करना क्या है कि आपको अपने वर्डप्रेस बैकएंड के अंदर परमालिंक के अंदर जाने के बाद आपको वहाँ पे अपना परमालिंक स्ट्रक्चर को चेंज करना पड़ेगा। तो हम लोग अभी यहाँ पे डैशबोर्ड पे है और हम लोग सिलेक्ट कर रहे हैं पेज नेम डिफ़ॉल्ट और सेव कर रहे हैं। मतलब ये होगा कि आपका जो भी पेज नेम होगा without date, without any numerical value, वो आपका बाय डिफ़ॉल्ट आपका परमालिंक बन जाएगा। और it is required for SEO purpose also. उसके बाद जो सेटिंग हम लोग इसको सेव करना जरूरी है, सेव करना मत भूलना। उसके बाद का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट सेटिंग है that is page. तो नॉर्मली यहाँ पे ऑलरेडी मैंने पेज बना चुका हूँ, बट आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको एक पेज स्ट्रक्चर को फॉलो करना पड़ेगा। सो, यहाँ पे हम लोग ऊपर देख रहे हो नीचे की ओर कि मैंने ऑलरेडी कोई वेबसाइट जो मुझे बनानी है उसके बारे में जो पेजेस होते हैं पेजेस के नाम यहाँ पे रख दिए। जैसे कि आप देख रहे हो कि जब से कॉमन जो नाम होता है पेज का that is home page, जो हर एक वेबसाइट के अंदर देखने को मिलेगा। उसके बाद आप देखोगे तो नॉर्मली अबाउट अस या अबाउट मी होता है, तो वो भी यहाँ पे है। फिर उसके अंदर जो मेरी टीम के रिलेटेड पेजेस से मुझे क्रिएट करने हैं वो है, अचीवमेंट है, उसके बाद मेरी सर्विसेज है, सर्विस के अंदर भी मेरी सब सर्विसेज है, उसके बाद मेरे कोर्सेज के बारे में लिखा है। तो ये मैंने क्या किया कि मेरी जो वेबसाइट के अंदर मुझे जो पेजेस चाहिए वो सारे पेजेस का मैंने यहाँ पे एक लिस्ट बना के रखा है। और ये करने के लिए आपको थोड़ा ऑब्जर्व करना पड़ेगा, जैसे कि जो कैटेगरी की वेबसाइट आप बनाना चाहते हो वो कैटेगरी रिलेटेड वेबसाइट्स को आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा। आपको देखना है कि कौन-कौन से पेजेस है जो कॉमनली आपकी वेबसाइट में चाहिए ही होगी। और थोड़े बाद और ब्रेनस्टॉर्मिंग करने के बाद आपको ये भी जानना चाहिए कि आपकी वेबसाइट के अंदर कौन-कौन से पेजेस चाहिए और यूनिकली आप कौन से डिफाइन कर सकते हो। तो ये सारे पेजेस आपको पहले लिस्ट बनाने पड़ेंगे बिफोर क्रिएटिंग अ Menu. तो Menu क्रिएट करने का पहला जो पोर्शन होता है that is called creation of page. और पेज क्रिएट करने का पहला जो पोर्शन होता है that is listing down all the pages you required. So यहाँ पे मैंने सारे पेजेस का लिस्ट क्रिएट कर दिया है, रेडी कर दिया है, और अभी हम लोग वन बाय वन ये सारे पेजेस को हम लोग बनाएंगे लाइव, जो वर्डप्रेस बैकएंड के अंदर जाके हम लोग कर सकते हैं। सो पेज क्रिएट करने के लिए अभी हम लोग हमारे वर्डप्रेस के बैकएंड के अंदर है, जहाँ पे हम क्लिक करेंगे ऐड न्यू पेज के ऊपर, और ऐड न्यू पेज में क्रिएट करने के बाद हमने जो हेडिंग्स बनाए हैं, पेज के नाम रखे हैं वर्ड फाइल के अंदर, उसको वन बाय वन कॉपी पर करके या टाइप करके उसको इंसर्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि हमारा जो पहला पेज का नाम है it is home. Home page भी एक पेज होता है, तो आपको क्या करना होता है, ये होम को यहाँ पे टाइप करना है या कॉपी पेस्ट करना है, और उसके बाद आपको करना होगा पब्लिश। अभी हम लोग पूरा पेज नहीं बना रहे, खाली एक स्ट्रक्चर रेडी कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग पूरा स्क्रैच से वेबसाइट बना रहे हैं। तो आपको करना है पब्लिश, ओके। और उसके बाद आपको जो दूसरा पेज बनाना है, दूसरे पेज के लिए भी आपको सेम वे से आपको अपना दूसरा नाम उठाना है। जैसे यहाँ पे मैं अबाउट अस जो होगा उसको यहाँ पे कॉपी और पेस्ट कर सकता हूँ, और कॉपी पेस्ट करने के बाद अब मुझे करना होगा पब्लिश, ओके। और इस तरह से जो भी पेजेस आपको बनाने हैं वो सारे पेजेस को आपको वन बाय वन यहाँ पे बनाते जाना है। और थोड़ा आपको यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखने की ज़रूरत है, जैसे कि अबाउट अस पेज है उसके बाजू में मैंने लिखा हुआ है कस्टम लिंक, और सर्विस के पेज में भी लिखा है बाजू में कस्टम लिंक। तो नॉर्मली मैं यहाँ पे ये बोलने की ज़रूरत हो रही है कि अबाउट अस और सर्विसेज ये आपके क्लिकेबल एलिमेंट में नहीं आ रहे, और उसके अंडर में ड्रॉप डाउन है। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल है, ये वेबसाइट है जहाँ पे मैं यहाँ पे एक Menu पे क्लिक कर रहा हूँ तो वो क्लिक नहीं हो रहा है, it has no click.
उसके ऊपर जैसे कर्सर लेके जा रहा हूँ तो उसका ड्रॉप डाउन ओपन हो जाता है, पर वहाँ पे क्लिक नहीं हो रहा है जहाँ पे मैं कर्सर लेके जा रहा हूँ। जैसे कि सेकंड यहाँ पे यहाँ पे आप देख रहे हो कि मैं क्लिक कर रहा हूँ पर क्लिक कर नहीं हो रहा है, उसके बाद का मुझे सब सेक्शन ओपन हो रहा है, मतलब सब मेनूज ओपन हो रहे हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे जा रहा हूँ तो उसके पहले वाला ओपन नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखने की जरूरत है कि जब भी जब जब भी आपको सब मेनूज बनाने होते और आपका जो फर्स्ट हेडिंग है उसके ऊपर क्लिक नहीं लाना होता है तो आपको कस्टम लिंक में उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। नॉर्मली अगर अबाउट अस है उसके अंदर में मेरे सब Menu टीम और अचीवमेंट है तो मुझे अबाउट अस को कस्टम लिंक में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मतलब अबाउट अस का पेज नहीं बनेगा, सर्विस का पेज नहीं बनेगा। और आपके पास ऑप्शन है, you if you want you can create a page, but आपको वो पेज को फिर से डिजाइन भी करना पड़ेगा। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, अननेसेसरी हार्डवर्क को रिड्यूस कर रहे हैं, यानी अबाउट अस को हम लोग as a non clickable element ही लेंगे, एक कस्टम लिंक बनेगा। तो हम लोग अभी <clears throat> किस तरह से इसको करते हैं उसके बारे में आगे हम लोग देख रहे हैं। सो, इस तरह से आपको सारे पेजेस रेडी करने होंगे। ऑलमोस्ट मैंने सारे पेजेस यहाँ पे एंटर कर चुका हूँ मैं, और आप आगे अब देख सकते हो कि सारे पेजेस यहाँ पे क्रिएटेड है, जितने भी पेजेस मैंने बनाए थे सारे अवेलेबल है। और अभी नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट मुझे Menu क्रिएट करना है, यानी कि आपको पहले पेजेस क्रिएट करने हैं, उसके बाद Menu क्रिएट होगा। तो Menu के लिए आपको क्या करना है, जैसे ही आपके पास नया वर्डप्रेस होगा तो आपके पास पूरा ब्लैंक होगा। ये जो पोर्शन है जो आपको राइट हैंड साइड में दिख रहा है वो पूरा ब्लैंक होगा। तो आपको वहाँ पे Menu नाम लिखना होगा, Menu का नाम लिखना होगा, उसके बाद Create Menu करना होगा। उसके बाद आपकी लेफ्ट हैंड साइड पे जितने भी पेजेस बनाए हुए सारे पेजेस दिखना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि आपने पहले ही पेजेस बनाए हुए तो सारे दिखेंगे। और उसके बाद आपको ऐड टू Menu करना है, तो सारा जो लेफ्ट हैंड में जो भी आपके पेजेस है वो सारे पेजेस आपके राइट हैंड साइड के अंदर आना स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद आपको जो करना होगा उसको रीअरेंज करना होगा। तो अभी आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे मैंने ऑलरेडी जो Menu प्लेस किया था तो आपका दिख रहा है। तो यहाँ पे देखो आपको एक स्ट्रक्चर रेडी करना है, उसके बाद उसको hierarchy ऑर्डर भी देना है, यानी कि आपका जो Menu का जो मेन आइटम है उसके अंदर में सब आइटम्स है, उसके बाद में सब आइटम्स है, उसको रीअरेंज भी करना होगा। और बहुत ही ईजी है ये चीज़, ड्रैग एंड ड्रॉप से पूरा हो पाएगा। यानी कि अगर मुझे फॉर एग्जांपल सर्विसेज को है उसको ऊपर नीचे लेना है तो आप आराम से अपने कर्सर से इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद इसको कर सकते हो आगे। तो Menu होते हैं, Menu के अंदर आपका जो मेन आइटम है उसके बाद सब आइटम है, उसके बाद सब आइटम है, इस तरह से आप उसको hierarchy ऑर्डर में कन्वर्ट कर सकते हो। तो आपको Menu बनाना ये तरीके से बहुत ईजी हो जाएगा। So it is very important कि आप एक प्रॉपर Menu के आइटम का एक लिस्ट बना सकते हो और उसके बाद आप इसको स्ट्रक्चर कर सकते हो। Thank you so much for watching this video.